हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। देखिए, कल मार्केट खुलेगा और एक बहुत ही दिग्गज क्वालिटी शेयर जिसमें एक अच्छी मोमेंटम होने के पूरे चांसेस है। मुझे लगता है कि ये गैप अप होना चाहिए। अगर ये गैप अप नहीं भी होता तो इस स्टॉक को खरीद के बैठे रहिए। देखिए, एक जोन पे ट्रेड कर रहा है, एक जोन को ट्रेड करने के बाद में इसने नीचे की तरफ ब्लीच तो किया था, बट नीचे स्टॉक क्या किया, स्टॉक नीचे नहीं गया और रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन हुआ। क्वालिटी शेयर है, आप इसे ज़रूर देखिए। देखिए ये इसका प्राइस एक्शन जो है वो अप ट्रेंड का है। कैसे? तो देखिए, ये प्राइस एक्शन ये कह रही है कि ये स्टॉक यहाँ से एक मोमेंटम फिर से प्ले करना चाहिए, बिकॉज ये ट्रेंड लाइन अगर ड्रॉ करूँ तो आप देखिएगा कि ट्रेंड लाइन के पास में ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा। अब यहाँ पे कैंडल्स कैसे बने, देखिए टेक्निकल एनालिसिस जो है ना वो काफ़ी हार्ड है और नहीं तो काफ़ी आसान है। अगर आप जानते हैं तो आपके लिए बहुत आसान है, और अगर आप नहीं जानते हैं तो किसी तरह से आपको टेक्निकल में असफलता नहीं मिलेगी। तो टेक्निकल एनालिसिस अगर आपको विथ आर्टिकल्स हमारे साथ सीखना है तो आपको हमारे मेंबरशिप के साथ में आना चाहिए, जहां मैं आर्टिकल पोस्ट करता हूं काफ़ी सारी चीज़ें, और स्टॉक भी मैं आपको बताता हूं कि देखिए स्टॉक पे कैसे मोमेंटम हो रही है। तो ये तो मैं बाद में बात करूंगा। चलिए पहले स्टॉक की डिटेल्स देखते हैं, फिर हम लोग टेक्निकल एनालिसिस बैंक की करेंगे, जिसका नाम है H D F C, leading private sector bank और वन ऑफ द फाइनेस्ट. मतलब इनके जैसा बैंकिंग सेक्टर में मुझे दूसरा कोई बैंक ही नहीं लगता जिस पे पैसे लगा के आप रात को आराम से सो सकते हैं और सालों दर साल सो सकते हैं। जी हाँ, बट ऐसा नहीं है कि आप सो जाएं और अगले 20 सालों तक आप स्टॉक को देख ही नहीं रहे, नहीं, क्वार्टरली रिजल्ट्स देखने होंगे। जैसा कि इस बार क्वार्टरली रिजल्ट्स आए हैं इस बैंक का, वो काफ़ी अच्छा है। देखिए कंपनी के ओवरऑल जितने भी चीज़ें हैं वो काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलेगा। डिविडेंड देने वाला कंपनी है और कंपनी की एनपीए जो है ना बहुत कम है। इस भरी आ, आ, कड़ी सिचुएशन में जब आ, मतलब कंपनियां एकदम कोलैप्स होने जा रही थी, बैंक्स के स्ट्रक्चर वीक हो रहे थे, एनपीएस बढ़ रहे थे, तब भी इस बैंक की जो है ना वो आ, बहुत अच्छी रही, एनपीएस बहुत अच्छी रही। और अगर मैं अभी ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए देखूंगा तो आपको जीरो दिखेगा। और ये देख लीजिए दिसंबर 2022 की रिजल्ट है। सेल्स में कैसी इसमें बढ़ोतरी हुई है वो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे 40,000 करोड़ की सेल्स थी पिछले क्वार्टर पे, जो बढ़ के 45,000 करोड़ की हो, हो गई है। ऑलमोस्ट आप देख पाएंगे तो 10% का यहाँ पे सेल्स में ग्रोथ और उसी हिसाब से प्रॉफिट में भी इनको ग्रोथ देखने को मिला है। आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे लगभग अट्ठारह बीस परसेंट की ग्रोथ नेट प्रॉफिट पे देखने को मिली है और ये प्रॉफिट कहीं ना कहीं कल आपको दिखेगा। और कल अगर इस स्टॉक पे मोमेंटम नहीं भी आई तो नेक्स्ट डे इस स्टॉक पे मोमेंटम ज़बरदस्त होने वाली है। क्यों? क्योंकि अब एफ I I जो है ना एग्रेसिवली इंडियन मार्केट हो चाहे किसी भी मार्केट में वो आएंगे। जो थर्टी फर्स्ट या ट्वेंटी फाइव दिसंबर से लेके जो मार्केट में एक साइडवेज या फिर करेक्शन जो भी मानिए, जो डायरेक्शन चला है, इसके बाद एफ I I फिर से मार्केट में आएंगे। फिफ्टींथ के बाद में आप देखिएगा मार्केट में एक अच्छी तेज़ी, जो कि कल का ट्रेडिंग सेशन, अगर कल नहीं भी हुआ तो नेक्स्ट डे मतलब ट्यूसडे को आपको मार्केट में एक अच्छी तेज़ी दिखनी चाहिए। ऐसा आ, हर बार देखा गया है और इस बार भी दिखना चाहिए, because structure अच्छे हैं, यूएस मार्केट के कुछ डेटाज अच्छे आए हैं, जिसके वजह से इन्फ्लेशन आपने देखा होगा कि कम आया, जिसके वजह से यूएस मार्केट में भी एक अच्छा डाउनफॉल के बाद में डाउ जोन्स में एक अच्छी मोमेंटम देखने को मिली है। तो ओवरऑल अभी हम लोग इस स्टॉक पे कैसे प्ले करेंगे, तो चलिए देखते हैं। देखिए ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है जिसमें हमारे मेंबर्स जुड़े हुए हैं। ऐसे आर्टिकल्स मैं पोस्ट करता हूँ और इस आर्टिकल को देखिए कैसे आप आइडेंटिफाई करेंगे, how to identify down trend. तो डाउन ट्रेंड को कैसे आइडेंटिफाई करना विथ फिगर आपको समझ में आएगा। देख रहे हैं आप, एक आया, इसके बाद एक फ्लैग जैसा इन्वर्टेड फ्लैग बनाया, इसके बाद फिर से डाउन ट्रेंड। तो ये सभी चीज़ें यहाँ पे वॉल्यूम देखिए कैसे जनरेट होती है। मूविंग एवरेजेस में अगर आप देख रहे हैं तो भी आपको पता चलेगा। मूविंग एवरेजेस में ट्रेडिंग नहीं ली जाती है, ट्रेंड को पहचाना जाता है, जिग जैग पैटर्न वगैरह बहुत सारे आर्टिकल्स यहाँ पे पोस्ट किए जाते हैं। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, देख लीजिए ये सारे आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे जिससे आपको नॉलेज होएगी, आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इन सभी चीज़ों को एक एक करके अगर प्रिंट आउट भी करवा लेते हैं और रख लेते हैं तो आपका ये नोट्स भी बन जाएगा और सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगा। देखिए रजिस्ट्रेशन, ये जो रजिस्टेंस जोन था इस स्टॉक का, किसी भी आर्टिकल का ये रजिस्ट्रेशन जोन था, जिस जोन पे जाके यहाँ पे देखिए विक्स बन रहे, मतलब रिजेक्शन आ रहा है। देखिए पहला रिजेक्शन, दूसरा रिजेक्शन और इनडिसाइसिव कैंडल, उसके बाद इस कैंडल का लो तोड़ा, एंट्री कीजिए और एक अच्छी प्रॉफिट डाउन ट्रेंड में लीजिए। तो ये सभी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। सिर्फ 599 का हमारा मेंबरशिप है जिसको एक्सेस करने के बाद में आ, आपको कुछ स्टॉक्स भी मिलेंगे। देखिए कुछ स्टॉक्स मिलेंगे जिसमें हाईली पोटेंशियल होगा मोमेंटम करने का। R V N L seventy five eighty का कल का हाई है, पहले ही मैंने इसमें और पहले भी अपडेट किया था। Paytm five fifty five, five eighty five का हाई। और अगर मैं बात करूँ दीपक फर्टिलाइज़र है और साथ में यहाँ पे हैवेल्स इंडिया, हैवेल्स ने तो गजब की प्रॉफिट दी है। तो ये देख लीजिए H D F C bank का चार्ट है जिस पे मैंने ट्रेंड लाइन आपको बताया था और उस ट्रेंड लाइन के पास में देखिए कैसे वीक्स आते हैं, रिजेक्शन आते हैं और रिजेक्शन यहाँ पे किस हिसाब से आ रहा वो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक बार जब यहाँ पे एक कैंडल बनाई तो आप देखिए इस कैंडल के बाद में एक अच्छी मोमेंटम हुई है। यहाँ पे थोड़ा सा गैप बचा हुआ, अगर ये कल इसे टच करके और उसके बाद ऊपर पे क्लोजिंग करता फिर आप कंफर्म हो जाएंगे कि इस स्टॉक पे एक बड़ी मोमेंटम आ सकती है और वो मोमेंटम इस स्टॉक को कहाँ तक ले जा सकता है वो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। आ, आप यहाँ पे कर्सर रखिए और देखिए सबसे पहला टारगेट तो इस स्टॉक का आ, यहाँ पे जो नज़र आ रहा है वो ऑलमोस्ट आप मान सकते हैं कि सिक्स सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी के आसपास में, और उसके बाद अगर ये ऊपर निकलता तो sixteen hundred fifty sixteen hundred seventy तक के ये momentum easily one way direction में दिखा सकता है, because lower लो बन रहे थे। उस लोअर लो को यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो आप यहाँ पे देखिए ये जो जोन है इसे निकालने के बाद में स्टॉक पे आपको अच्छी मोमेंटम दिखनी चाहिए। तो ये एच डी एफ सी की अर्निंग के बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूँ, टेक्निकल सेटअप बहुत अच्छा तो नहीं है बट बहुत वीक भी नहीं है, ठीक है। ये इन्वर्टेड फ्लैग जो अभी मैंने आपको दिखाया वही दिख रहा है। अगर ये स्टॉक यहाँ पे नहीं रुकता और इस जोन को नीचे की तरफ काट के क्लोजिंग करता तो फिर मान लीजिए इसमें एक बड़ी डाउनफॉल आ सकती है, बट मुझे ऐसा लगता नहीं, because stock जो है ना वो एफ आई एस का फेवरेट स्टॉक है और रिजल्ट इसने बहुत अच्छा पेश किया है, जिसके बेसिस पे मैं मान सकता हूँ कि इस स्टॉक पे आपको कल मोमेंटम देखने को मिलेगा। और अगर कल देखने को नहीं भी मिली तो आने वाले कुछ ही दिनों में, अगले 10 से 15 दिनों में आपको इसमें ज़बरदस्त मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो चलिए ये सारी चीज़ें बहुत सारे स्टॉक्स पे टेक्निकल चीज़ें वर्क नहीं करती है, because बहुत आ, बड़े लेवल पे बाइंग होती है, तो वहाँ पे वॉल्यूम इतना रहता है कि टेक्निकल जो सेटअप है वो आपका बिगड़ जाता है, इसीलिए बहुत सारे स्टॉक पे इंडिकेटर वर्क नहीं करते हैं, आपको भी पता। तो ये स्टॉक वैसा ही स्टॉक है जो एफ आई एस का बहुत ही फेवरेट काउंटर है और बहुत सारे लोग इस स्टॉक पे बिलीव करते हैं। तो स्टॉक का नीचे जाना बहुत ज़्यादा संभव नहीं, जहाँ नीचे जाएगा वहीं पे बाइंग हो जाएगी। तो चलिए बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिली, अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.